इससे की description बयार होता था उस painting का ऐसे 1400 folio बने थे 15 साल के वक्फे में 1562 से लेके 1577 तर और इन 1400 folio में से महस्थ 100 या 120 folio आज इस दुनिया में बखतरा रहे हैं ये folios दो painting थी इन्हें एक wooden frame के उपर लगाया जाता था बादशा तख के उपर बैठते थे सामने वो painting होती थी painting की पीछे दास्तान गोखा होता था दास्तान वो painting की पीछे जो अलफाज लिखे थे उनसे दास्तान गुनता था और बादशा को दास्तान सुनाता था बाक्षा सामने ये तस्वीर को देखते हुए दास्तान सुनते थे और जैसे ही दास्तान खत्म होती थी वो पेंटिंग स्लाइट कर जाती थी और एक नई पेंटिंग आ जाती थी और दास्तान बयान जानी रहता था और ये सिल्सला तक तक चलता था, जब तक बाक्षा अबर को नीन नहीं आ जाती थी और वो सो नहीं जाते थी, इससे हमारा बहुत फाइदा हो गया, अब अगर आप दास्तान सुनते सो गए, तो इसका मतलब आप दास्तान बहुत अच्छी सुना रहे, और अगर आप जागे तो इसका मतलब आप बाजॉप, बादब, बाफेहम लोग हैं दास्तान समझें, तो सो इसका हमारी जी और जागे तो आपकी जीएदी